दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि अगर कोई एक ऐसा प्लान है जिसके ऊपर आप सालों से काम कर रहे हैं बट वो प्लान सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, उस प्लान से आपकी जो ज़िंदगी है वो जैसे तैसे चल तो पा रही है बट ना तो आपके कोई ड्रीम्स और ना ही आपके कोई गोल्स पूरे हो रहे हैं, तो क्या आप ऐसे प्लान के साथ आगे कंटिन्यू करना चाहेंगे? आप उस प्लान पे और कुछ सालों तक और कुछ अगले 10 साल 15 साल तक काम करना चाहेंगे? तो शायद आपका जवाब होगा नहीं। जी हाँ, बहुत सिंपल सी बात है कि अगर कोई प्लान हमारे लिए वर्क नहीं कर रहा है जिस पे हम सालों से काम कर रहे हैं, तो हमें अपना प्लान चेंज करने की ज़रूरत है। ये बात समझने जैसी है कि हम अपने प्लान को चेंज करें और बेहतर प्लान के साथ काम करें ताकि हम अपने ड्रीम्स एंड गोल्स को भी पूरा कर सकें और ज़िंदगी बेहतर ढंग से जी सकें। तो दोस्तों, यहाँ पे इस वीडियो का जो मैसेज है वो यही है और इसी बारे में मैं आपसे आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि अगर कोई प्लान आपके लिए काम नहीं कर रहा है तो आप उस पर क्यों काम कर रहे हैं। दोस्तों, हम में से ज़्यादातर लोगों की जो स्टोरी है वो एक जैसी है कि 80% लोग ऐसे हैं जिनसे अगर पूछा जाए कि वो कितने सालों से वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं या जो भी काम वो कर रहे हैं वो कितने सालों से कर रहे हैं, तो ज़्यादातर लोगों का जवाब होगा 5 साल, 6 साल, 8 साल, 10 साल, इस तरह से लोग काम कर रहे हैं। बट दूसरा सवाल ये पूछा जाए कि क्या सब कुछ सही चल रहा है, तो वो ये ज़रूर कहेंगे कि नहीं, उतना सही नहीं चल रहा है जितना वो चाहते हैं। इसके बाद तीसरा सवाल ये पूछा जाए कि उन्होंने इतने सालों काम करने के बाद से कितने पैसे सेव कर लिए हैं, अपने रिटायरमेंट फंड में कितना जमा कर लिया है या फिर कितना वेल्थ क्रिएट कर लिया है, तो ज़्यादातर लोगों का जवाब होगा कि बहुत ज़्यादा नहीं। तो अब ऐसे में सवाल ये आता है कि अभी तक वो इस जिस तरीके से काम कर रहे हैं तो उसी तरीके से जैसे कि पिछले 5 साल 10 साल से वो जो काम कर रहे हैं और उसके बाद रिजल्ट ये है कि वे ज़्यादा कुछ हासिल नहीं कर पाए हैं, तो क्या उन्हें इस प्लान पे आगे और कंटिन्यू करना चाहिए? तो इसी बारे में मिस्टर Jim Rohn कहते हैं कि उनके भी मेंटर ने यही सवाल किया था और उनसे पूछा था कि Jim Rohn आप कितने सालों से काम कर रहे हैं, तो मिस्टर Jim Rohn कहते हैं कि मैं 6 सालों से काम कर रहा हूँ। फिर उनके मेंटर, उनके गुरु ये पूछते हैं कि आप 6 सालों से काम कर रहे हैं तो सब कुछ कैसा चल रहा है, तो वो बोलते हैं कि ज़्यादा कुछ नहीं, मैं तो ऑलरेडी बहुत परेशान हूँ। इसके बाद तीसरा सवाल ये पूछते हैं कि उन्होंने पैसे कितने जमा कर लिए हैं, तो वो ये पूछते हैं कि बहुत ज़्यादा नहीं। तो अब वो उनके जो गुरु हैं वो ये कहते हैं कि मिस्टर Jim Rohn आपको तुरंत अपना प्लान जो है चेंज करने की ज़रूरत है और आप मुझे ये बताइए कि आपने ये वाहियात प्लान किससे खरीदा हुआ है, किससे परचेज किया हुआ है, कहाँ से आपने ये कॉपी किया हुआ है, कहाँ से आपने ये सीखा हुआ है कि जो प्लान काम ही नहीं कर रहा है उस पर आप लगातार आगे भी काम करते जाएँ। ये इससे बड़ी मूर्खता और क्या हो सकती है, आप मुझे बताएं। तो दोस्तों, हमें भी यहाँ पे यही बात समझने की ज़रूरत है और हमें अपने खुद से ये सवाल पूछने की ज़रूरत है कि हम कितने सालों से जो भी काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं और उसका जो रिज़ल्ट है वो क्या है, क्या वो रिज़ल्ट हमारे अपेक्षाओं के अनुरूप है या फिर वो रिज़ल्ट ऐसा है जो हम नहीं चाहते हैं, हम चाहते कुछ और हैं बट हमारे साथ कुछ और हो रहा है। मतलब कि जो हम वर्क कर रहे हैं इतने सालों से उसका जो रिज़ल्ट है वो लगभग जीरो के बराबर है, फिर भी हम उसी प्लान पे वही वर्क करते जा रहे हैं।
दोस्तों, हमें समझने की ज़रूरत है कि अगर हम वही चीज़ करते रहे जो अब तक करते आए हैं तो हमें जो रिजल्ट है वो कुछ और देखने को नहीं मिलेगा, रिजल्ट वही रहेगा, थोड़ा सा कम या ज़्यादा। तो यहाँ पे अगर हम चाहते हैं कि हमारा आने वाला फ्यूचर बेहतर हो, हम अपने जो भी ड्रीम्स एंड गोल्स हैं उनसे पूरा कर सकें, तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने प्लान पे आज तुरंत बदलाव करें और बदलाव के साथ काम करते हुए जुट जाएं। दोस्तों, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जो वो जॉब कर रहे हैं, जो सैलरी कमा रहे हैं, उसमें यानी कि जो कंपनी की प्रॉब्लम है और कंपनी की वजह से उनकी सैलरी नहीं बढ़ रही है, कंपनी की वजह से उनका इनकम नहीं बढ़ रहा है। बट उन्हें समझने की ज़रूरत है कि वास्तव में, जैसा मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि हर आदमी अपनी जो स्किल्स है, एबिलिटी है, काबिलियत है, अपनी औकात है, उसके बराबर ही कमाता है। और हो सकता है कि आप उसी लायक हैं जिस लायक कंपनी आपको पे कर रही है, तो उस कंपनी में प्रॉब्लम नहीं है, आपके एम्प्लॉयर में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम आपके स्किल्स में है, प्रॉब्लम आपकी काबिलियत में है, प्रॉब्लम आपकी एबिलिटीज़ में है, नॉलेज में है, एक्सपीरियंस में है। तो यहाँ पे ज़रूरत है कि आप अपने खुद के ऊपर काम करें, अपने स्किल्स को डेवलप करें, अपने नॉलेज को बढ़ाएं, अपने एक्सपीरियंस को बढ़ाएं और उसका सही ढंग से इस्तेमाल करते हुए जो भी चाहते हैं उसके बारे में आप स्टडी करें, फिर प्रैक्टिस करें और फिर आप वो पा सकते हैं जो आप चाहते हैं। जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि कुछ भी पाने का नियम यही है कि सिंपली आप जो पाना चाहते हैं उसकी स्टडी करें और फिर उसकी प्रैक्टिस करें। तो दोस्तों, यहाँ पे भी हमें समझने की ज़रूरत है कि अगर आज तक जो हम जिस प्लान पे काम कर रहे हैं, जाने अनजाने जिस भी वाहियात प्लान पे हम काम कर रहे हैं, वो वाहियात प्लान अगर काम नहीं कर रहा है तो हमें अपने प्लान को तुरंत चेंज करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, आई होप कि इस वीडियो में जो मैसेज है वो समझ पाए होंगे कि वास्तव में अगर कोई प्लान काम नहीं कर रहा है तो उस प्लान को हमें चेंज करने की ज़रूरत है। जब तक हम प्लान को चेंज नहीं करेंगे तो जो रिजल्ट है वो चेंज नहीं होगा। तो दोस्तों, आई होप कि आप अपना जो प्लान है अगर वो आपके लिए काम नहीं कर रहा है तो उस पर जरूर काम करते हुए उसे चेंज करेंगे और आने वाले फ्यूचर को आप बेटर बनाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।